भारत की एक और हार दोस्तों, और ये हार काफी चुभेगी और ये हार भी बड़ी हार है। 32 रनों से, जी हां, दूसरे वनडे में श्रीलंका ने हरा दिया है और भारतीय टीम ऐसी दिखाई दी, ये लगा ही नहीं किया भारतीय टीम की ये जो वही टीम है जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत कर आई थी। एक महीना ही तो हुआ है और वही सारे खिलाड़ी हैं ऑलमोस्ट जो 2023 वनडे वर्ल्ड कप में खेले थे। जसप्रीत बुमराह इस टीम में नहीं है, लेकिन ऐसा लगा एक्शन रिप्ले है, जो पहले वनडे में हुआ वही दूसरे वनडे में हुआ। पहले वनडे में 75 विदाउट लॉस था टीम इंडिया और 155 पर आपने 10 विकेट गंवा दिए थे। आज भी देखें 97 विदाउट लॉस था टीम इंडिया, एक पर 6 हो गए और फिर देखते देखते 208 तक पूरी टीम इंडिया ऑल आउट हो गई। और इससे पूरा क्रेडिट आई थिंक देना चाहिए श्रीलंकन गेंदबाजों को। इनएक्सपीरियंस साइड थी बॉलिंग में, ना दिलशान मधुशंका थे ना पथिराना थे और आज तो वानिंदु हसरंगा भी नहीं थे, लेकिन तब भी उस टीम ने वैसा ही किया जो पहले मैच में किया था। पहले मैच में भी 10 में से 9 विकेट झटके थे स्पिन गेंदबाजों ने, इस मैच में भी 10 में से 9 विकेट झटके स्पिन गेंदबाजों ने। स्पिन गेंदबाजों के आगे टीम इंडिया बेबस नजर आती है, आपको माननी पड़ेगी, हकीकत है, ये सच्चाई है भारतीय बल्लेबाजों की, क्योंकि जहां गेंद थोड़ा सा फंसेगा, जहां गेंद थोड़ा सा रुक कर आएगा, आपकी बल्लेबाजी एक बार फिर से दिक्कत में आएगी। और आज भी आई। रोहित ने जरूर ऊपर से अच्छा स्टार्ट दिया था भाई, उन्होंने 44 जरूर बनाए और लगा था कि इनफैक्ट 44 बॉल में 64 बनाए, माफ कीजिएगा, और 64 ऐसा लगा था कि ये मैच विनिंग नॉक होगी, लेकिन क्या करें, रोहित एक अकेले खड़े रह जाते, जहां रोहित फंसते हैं टीम भी फंस जाती है। और आज देखिए जैसे ही रोहित आउट हुए ऐसा लगा टीम भी आउट हो गई है पूरी, और एक एक करते आउट होते चले गए। Jeffrey Vandersay ने एक नया गेंदबाज आया और इसने कहर बढ़ाया, एक ऐसा गेंदबाज जिन्होंने एक के बाद एक के बाद एक झड़ी लगा दी विकेट की और छह के छह बल्लेबाजों को, टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों को एक के बाद एक पवेलियन भेज दिया। आई थिंक क्या किया जाए वंडरसे की इस गेंदबाजी का। और पूरे आठ ओवर पूरे आठ ओवर किए इन्होंने और आठ ओवर में ही भारतीय बल्लेबाजों की कमर तोड़ दी। और यहां पर सवाल यह है कि बिकॉज चैंपियंस ट्रॉफी खेलनी है, इन्हीं कंडीशंस में खेलनी है, अगर आप भारतीय ऐसी परफॉर्म करता रहा तो चैंपियंस ट्रॉफी कैसे जीतेगा टीम इंडिया? एक ये बड़ा सवाल दोस्तों, आप भी बताइए कमेंट बॉक्स में आपकी क्या राय है इस मैच को लेकर, क्योंकि भारतीय टीम की जो बल्लेबाजी है इस पर कई सारे सवाल उठे हैं। इनफैक्ट रोहित विराट का कमबैक होगा, हमें लगा था मजा आएगा सीरीज में, लेकिन ये क्या हुआ यार, पहला मैच आप टाई करा लेते हैं, दूसरे मैच में आप हार जाते हैं। लेकिन सिचुएशन तो देखिए दोस्तों आप क्या थी, पहले मैच में 231 बनाने थे, आपने 230 बनाए, एक रन से मैच हार गए, अक्रॉस द लाइन मारकर आपके सारे बल्लेबाज आउट हुए। दूसरे वनडे में क्या था, 240 बनाए थे श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए, पथुम निशंका ने आज खाता नहीं खोल पाए, लेकिन कुशल मेंडिस ने 30 बना दिए। हमें यह लगा था कि मैच बनेगा, मैच में मजा आएगा, लेकिन जैसे ही इंडिया चेज करने आया तो फिर क्या थी कहानी, फिर देखिए रोहित और गिल ने अच्छा स्टार्ट दे दिया, 97 की पार्टनरशिप हो गई, लेकिन उसके बाद एक के बाद एक बल्लेबाज आउट होते चले गए और कोई भी बल्लेबाज ज्यादा देर तक टिक नहीं पाया। ताश के पत्तों की तरह बिखरती हुई टीम नजर आई, क्योंकि इस मैच में अगर देखें तो यहां पर कैप्टन रोहित ने 44 बॉल में 64 रन बना दिए, और इसके अलावा उन्होंने फिफ्टी सेवन्थ हाफ सेंचुरी भी कंप्लीट की। लेकिन इस मैच में एक बार फिर विराट कोहली ने निराश किया। विराट सिर्फ 14 रन बनाकर आउट हो गए, 14 रन बनाए उन्होंने। और इसके अलावा अगर देखें तो अक्षर पटेल ने जरूर संभाला टीम को, उन्होंने 44 रनों की पारी खेली। हालांकि चौंतीसवें ओवर में असलंका ने उन्हें आउट किया और इस मैच में शिवम दुबे डक पर आउट हुए। श्रेयस अय्यर ने 7 रन बनाए, केएल राहुल 0 पर आउट हुए, वॉशिंगटन सुंदर ने 15 रन बनाए। और यहां पर कहीं ना कहीं सोचना होगा भारतीय थिंक टैंक को, नए हेड कोच गौतम गंभीर को, rohit sharma को और साथ ही साथ विराट कोहली को कि आगे की प्लानिंग क्या होनी चाहिए, क्योंकि ये जो श्रीलंका है, ये श्रीलंका इनएक्सपीरियंस साइड है, उनके पास बड़े नाम नहीं है, लेकिन जो छोटे कहते हैं छोटा पैकेट बड़ा धमाका, और इस टीम में कुछ ऐसे मैच विनर हैं जो भारतीय टीम को हमेशा तंग कर रहे हैं। चरिथ असलंका पार्ट टाइमर है दोस्तों, पिछले मैच में भी हीरो रहे थे, वो 2 गेंद में 2 विकेट चटकाए थे और यहां पर भी देखिए 3 विकेट ले लिए, 6 विकेट आज लिए वैंडरसन ने और 3 विकेट झटके आज असलंका ने, यानी कि स्पिन डिपार्टमेंट की ने आज फिर से 9 विकेट झटके। पहले मैच में भी 9 विकेट, आज भी 9 विकेट और टीम इंडिया वहीं की वहीं खड़ी है। ऐसा लग रहा है कि भारतीय टीम ने जैसा पहले मैच में खेला वैसे ही इस मैच में खेला है। सो आई थिंक भारतीय बल्लेबाजी के आस के अब ऐसा लग रहा है रोहित के आसपास ही रिवॉल्व करती है टीम इंडिया की बल्लेबाजी। तो सवाल कई सारे हैं दोस्तों, लेकिन ये जो अभी फिलहाल सिचुएशन ये है कि ऐसे खेलोगे तो कैसे चैंपियंस ट्रॉफी जीतोगे, ये एक बड़ा सवाल है दोस्तों। इस वीडियो को लेकर वैसे आपकी क्या राय है और भारत की हार पर आप क्या कहना चाहते हैं? क्या प्लेइंग इलेवन में चेंज होना चाहिए अगले मैच में? क्या रियान पराग को मौका मिलना चाहिए शिवम दुबे की जगह? क्या ऋषभ पंत को टीम में आना चाहिए? क्योंकि केएल राहुल का भी देखिए बड़े साधारण खेले आज केएल राहुल, बड़ी कैजुअल अप्रोच थी, लेकिन भारतीय टीम को बल्लेबाजी में सुधार लाना होगा। अगर आखिरी मैच जीतना है, सीरीज बराबर करनी है, तो उसके लिए टीम इंडिया को कुछ अलग करना होगा, कुछ नया करना होगा। क्या वो नया कर पाएगी टीम इंडिया, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन दोस्तों अगर अभी तक अगर आपने न्यूज नेशन और News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर दीजिए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।